जब बच्ची एसेंशियल और नॉन एसेंशियल अमिनेशिट्स की पढ़ाई करते हैं तो बहुत कन्फ्यूज होते हैं जब एसेंशियल पूछा जाता है ना तो वो लिखते हैं कि वो लिखने में वो उल्टा कर देते हैं देखें ऐसे समझेंगे क्या लिखा वाँ उसको ध्यान मत दीजे पाले इस्टाम को पैस टीजे एसेंशियल अब जैसे आगर आपसे पूछा जाए कि आपकी लाइफ में क्या एसेंशियल है क्या नॉन एसेंशियल तो आपको क्या अब अगर रिस्ट वाच अगर आप एक दिन नहीं भी लगाते है तो ऐसा थोड़ी कि आपका हार्ट बीट बन दो जाएगा तो एसेंशियल है वो आपकी आपकी इसेंशियल एक्जामेशन देने जाते है तो वाच को भूला जाता है बहार रग्याई तो उसकी बिना ऐसा आपका जो मतलब लाइफ को आगे जाके डिफाइन करने वाला चलिए एक्जाम है उसमें जब आपको उसको मना किया जाता है तो ऐसा तुनिए कि उसकी बिना आप एक्जाम नहीं लिखते ही है सारे बच्छे तो ऐसे समझेंगे इसको एसेंशियल मतलब आपको चाहिए क्य यहां पर सब्सक्रान से इंटाई क्यान चुर्ड ऑडन करते हैं वह इसेंशनल मंतलं हो नहीं सबmüş हैं उसमें और वह सारे बच्छे सो और अ कि रिखित करते हैं तो ऐसा पो नहीं करना है अपको अपनलर का चाहिए क्यों चाहिए विस्का मतलब आपकी बники कि युद्ध करने की ज़र परती नहीं परती आप क्या कर सकते थे खुद को सर्वाइब करा सकते थे बाहर से आपको नहीं चाहिए थे ठीक उसी तरीके से हम उसको बोलेंगे जो कि human body नहीं बना सकता नहीं फॉर्म कर सकता नहीं बना सकता तब इस चाहिए बना सकता फिर क्यों चाहिए होता आपको बाहर से नहीं चाहिए होता चिक उसी तरीके से उसको अपोजिट आपके पास क्या है non essential amino acids non essential amino acids की बारे में जब हम लोग बात करते हैं नहीं जरूरी है क्यों नहीं जरूरी है तो आपकी बोडी में बन रहा है वह आपका बोडी जो है वह फॉर्म कर रहा है जिसकी वज़े से हमने उसको क्या नाम ली तो यह एक छोटा सा टॉपिक था इसका स्कूरिंशॉट ले